Hi Everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे YouTube channel JR Tutorials में। तो दोस्तों आज अगेन आपके सामने one of the most beautiful six standard के लिए हिस्ट्री का लेक्चर वीडियो में लेकर आ गया हूं। एंड जैसा कि आप जानते हो दोस्तों कि पिछला जो वीक था उसमें मैं आप लोग के लिए सिक्स स्टैंडर्ड के लिए वीडियो नहीं बना पाया था। I am so sorry for that, but उसके पीछे का रीज़न शायद आप जानते होंगे कि मेरी तबीयत काफ़ी दिनों से बहुत ज़्यादा ख़राब थी एंड पिछला एक हफ्ता मेरे लिए बहुत ज़्यादा डेंजरस था। लगभग छः से सात दिन तो मैं सिर्फ घर पे आराम ही किया है मैंने। मैं ना अच्छे से बोल पा रहा था, मेरे मुंह के अंदर इन्फेक्शन हो गया था, मेरे को बुखार एंड बाकी चीज़ें भी हो गया था। वो सब चीज़ ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ दोस्तों। लेकिन आज थोड़ा सा अच्छा बेटर फील हो रहा है और इसके पहले भी आप देखोगे तो लगभग दो से तीन दिन से मैं वीडियोस बनाना शुरू कर दिया है मैंने। जस्ट प्रीवियस दिन, कल के दिन ही हमारे चैनल पे 900 के यानी 9 लाख सब्सक्राइबर्स भी कंप्लीट हुए हैं। तो again thank you so much all of you. आप सभी के प्यार के कारण ही ये चीज़ पॉसिबल हुआ है। ऐसे ही प्यार दिखाते रहो और वन मिलियन का टारगेट जल्दी जल्दी अचीव करवाना है दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों आज सिक्स स्टैंडर्ड के लिए हिस्ट्री का मैं सब्जेक्ट लेकर आया हूँ। जैसे कि आप जानते होंगे कि यार सिक्स स्टैंडर्ड की मैं अगर बात करूँ, ठीक है ना, हम लोग वीकली वीडियोस डाल रहे हैं, लेकिन आने वाले समय में रोज वीडियोस भी आएंगे सिक्स स्टैंडर्ड के लिए। लेकिन मैं आपको थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ, बहुत सारे लोग नहीं जानते हैं, तो मैं आपको बता दूं साइंस का ऑलरेडी सिक्स स्टैंडर्ड के लिए पांच से ज़्यादा चैप्टर्स कंप्लीट हो चुके हैं। आप जाके हमारे वीडियो सेक्शन में या फिर प्लेलिस्ट सेक्शन में, प्लेलिस्ट हमने बनाया हुआ है, आप जाके देख लो या फिर डायरेक्टली सर्च करोगे यूट्यूब के ऊपर कि आपको सिक्स स्टैंडर्ड का साइंस का जो भी चैप्टर पढ़ना है आप सर्च करो, हमारे चैनल पे मिल जाएगा। तो अभी तक पांच चैप्टर्स से ज्यादा कंप्लीट हो चुका है। मैथ्स का भी लगभग more than five chapters complete हो चुके हैं। हिस्ट्री का सेकंड चैप्टर आज शुरुआत करने जा रहा हूँ जिसका नाम है Sources of history, और ज्योग्राफी और सिविक्स अभी स्टार्ट करना बाकी है, तो वो भी जल्द से जल्द स्टार्ट हो जाएगा, तो आपको चिंता करने की जरूरत नहीं। वक्त के पहले हम लोग पूरा सिलेबस जो है कंप्लीट कर देंगे, आपको कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो शुरुआत करेंगे आज के चैप्टर की जिसका नाम है chapter number two, sources of history. Sources of history मतलब क्या होता है ये सब पढ़ाऊंगा, लेकिन एक और चीज, अगर आप Instagram यूज करते हो तो मुझे फॉलो कर लेना, ये मेरा आईडी है at the rate Rahul J twenty three, आप इसको सर्च करोगे तो आ, मेरा आईडी आपको दिख जाएगा, वहां पे फॉलो बटन होता है, फॉलो को दबा देना और मुझे आप बातें कर सकते हो, मैसेज कर सकते हो, जो भी आपको अच्छा लगे वो कर सकते हो, ठीक है। चलिए शुरुआत करते हैं। तो बेसिक तौर पर Sources of history की अगर मैं बात करूं तो generally there are so many sources, history के सोर्सेस होते हैं। आप सोर्सेस का मीनिंग समझो सबसे पहले। देखो हमारा दुनिया बना आज से करोड़ों, मतलब मतलब मोर देन छह सौ सात सौ करोड़ साल पहले, मतलब मैं शायद ये छोटा बोल रहा हूं, मतलब मोर देन बिलियन साल ईयर्स अगो, ठीक है ना, हम लोग को पता भी नहीं। तो according to study and according to scientist approach there are so many theories, और वो ये थियरीज बताते हैं कि हमारा पृथ्वी ऐसे बना। कोई बोलता है भगवान ने बनाया, कोई बोलता है बिग बैंग थियरी हुआ, दो पत्थर आपस में टकराए जिसकी वजह से सोलर सिस्टम का फॉर्मेशन हुआ, गैलेक्सी बना, बहुत सारे गैलेक्सी, हमारा मिल्की वे, मिल्की वे में हम लोग का सोलर सिस्टम जिसमें Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn ऐसे बहुत सारे प्लैनेट है, आप जानते ही होंगे, ठीक है। तो ये जो अर्थ है हमारा जिसके ऊपर हम रहते हैं, इसकी भी हिस्ट्री बहुत पुरानी है। अगर आप देखोगे तो अर्थ पहले आग का गोला था, उसके ऊपर धीरे धीरे बारिश हुआ, उसके ऊपर पानी आया, पानी के वजह से लाइफ आया, लाइफ के वजह से मतलब एक ऑर्गेनिज्म आया, ऑर्गेनिज्म डेवलप होते होते फिर क्या बने, प्लांट्स बने, छोटा बड़ा ऑर्गेनिज्म बना, बंदर बना, बंदर से धीरे धीरे करते करते होमोसेपियन बने, होमोसेपियन से होमोसेपियन सेपियन बने और फिर ह्यूमन बीइंग बने।
यही पूरा हिस्ट्री है। तो मुझे एक बात बताओ, एक जमाना ऐसा भी था कि हमारे पृथ्वी पे डायनासोर्स हुआ करते थे, करेक्ट है? ये बात आप मानते हो कि हमारे अर्थ के ऊपर, पृथ्वी के ऊपर डायनासोर्स ऐसे बड़े बड़े जानवर हुआ करते थे, समुद्र के अंदर इतनी बड़ी बड़ी जीव हुआ करते थे ना, आज के डेट में जो ब्लू व्हेल है ना उससे भी बड़े बड़े जीव हुआ करते थे, लेकिन वो कहाँ गए? एक्सटिंक्ट हो गए। लेकिन हमको कैसे मालूम? किसी ने कैमरा लगा के रखा है क्या वहां तक? आज से करोड़ों साल पहले कैमरा का आविष्कार भी नहीं हुआ था, कैमरा तो बना ही नहीं था ना, अभी कैमरा तो लगभग पचास सौ साल पहले बना होगा, तो करोड़ों साल पहले कैमरा तो था नहीं, लेकिन हम कैसे जानते हैं कि डायनासोर वैसे ही दिखते थे? हमें टीवी में दिखाया जाता है ना डायनासोर ऐसा है, ये डायनासोर है, मूवी बनती है, कार्टून बनते हैं, कैसे मालूम कि वैसे ही थे? तो इसके ऊपर क्या मिला है? सबूत मिला है। क्योंकि देखो हम जब भी कहीं पे भी जाते हैं तो हमें सबूत चाहिए होता है। हम लोग बोलते हैं ना कि ये ऐसा है, तो हम लोग बोलते हैं क्यों ऐसा है, क्या सबूत है तेरे पास? तो ये सबूत हमें मिले हैं और वही सबूत को हम लोग बोलते हैं सोर्सेस। और कोई भी चीज अगर हिस्टोरिकल चीज से कनेक्ट करती है, हिस्टोरिकल चीजें जब होती है तो उसके अगर सबूत मिलते हैं तो उसी को हम लोग बोलते हैं Sources of history. यानी हिस्ट्री के बहुत सारे सोर्स है एंड उसी सोर्स के आधार पे, उसी सोर्स के कारण हम बोल सकते हैं कि हाँ पहले ऐसा हुआ रहेगा, ठीक है ना। आज से लगभग हजारों साल पहले, ठीक है ना, हमारे इंडिया के रूलर्स हुआ करते थे, राजा हुआ करते थे, ठीक है ना, Maurya empire, Maurya dynasty, Chola dynasty, Ahom dynasty, ऐसे बहुत सारे किंगडम थे हमारे इंडिया के। फिर धीरे धीरे बाहर के लोग आए, इन्वेडर्स आए, ये आप जानते हो ना, बाहर के लोग आए, ठीक है ना, कौन आया? मुगल्स लोग आए, उसके पहले वो सुल्तानेट्स लोग आए, सब लूट के गए हमें इंडिया वालों को, ठीक है ना, वो लोग आए, फिर उसके बाद अंग्रेज आए, वो तो और ज्यादा लूट के गए हम लोग को। तो ये जब जो हिस्ट्री थी उस टाइम पे कैमरा वगैरह था नहीं, लेकिन आज भी हमें पता है कि वो सब चीज है, क्यों है, क्यों मानते हैं हम लोग, क्योंकि हिस्ट्री का हमें बहुत सारा सबूत मिला है एंड वही सबूत को हम लोग Sources of history बोलते हैं। तो जनरली अगर मैं बात करूं, तीन टाइप के सोर्स होते हैं, तीन टाइप के सबूत होते हैं। एक होता है मटेरियल सोर्स, दूसरा होता है राइटिंग सोर्स एंड तीसरा होता है ओरल सोर्स। इसको समझो पहले ध्यान से, इसका डीप में एक्सप्लेनेशन आपको मिलेगा। आज हम लोग इन दोनों की बात करेंगे, that is material source की और रिटन सोर्स की, लेकिन तीसरा ओरल सोर्स अगले लेक्चर में ले लेंगे। दो लेक्चर में चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा, सिर्फ दो लेक्चर लगेंगे। आज पहला लेक्चर है और दूसरा लेक्चर में चैप्टर कंप्लीट कर देंगे, छोटा ही चैप्टर है। मैं चाहता तो आज ही कंप्लीट कर देता, लेकिन लेक्चर बहुत लंबा हो जाएगा तो फिर मजा नहीं आएगा ना, ठीक है, दो लेक्चर में कंप्लीट कर देंगे। अब यहां पे अगर मैं बात करूं मटेरियल सोर्स, मटेरियल सोर्स मतलब क्या होगा, क्या होगा मटेरियल सोर्स मतलब? देखो पहला टॉपिक है हमारा मटेरियल सोर्स। तो मटेरियल सोर्स मतलब क्या होगा कि अगर हमें कोई भी सबूत मिलता है, वो एक मटेरियल है। मटेरियल मतलब क्या हो सकता है, जैसे कि हमको कैसे मालूम कि डायनासोर थे, इसका तो कोई सबूत नहीं है, लेकिन एक सबूत हमें मिला। क्या मिला? उनका फॉसिल मिला। क्या मिला दोस्तों? उनका फॉसिल। फॉसिल का मतलब क्या होता है? उनके कंकाल। कहीं पे डायनासोर का खोपड़ी मिला, खोपड़ी मतलब स्कल होता है ना, मुंडी, कहीं पे पत्थर में मिला, कहीं किधर पे हाथ मिला, कहीं पे स्केलेटन मिला, कहीं पे पूंछ का टुकड़ा मिला, मतलब वो सब जमीन के अंदर दफन हो गया था। क्योंकि जैसे बिग बैंग थियरी होने के बाद जब डायनासोर हमारे पृथ्वी के ऊपर जब आए, उसके बाद वापस से एक एस्ट्रॉइड गिरा था हमारे अर्थ के ऊपर, एंड वो जुरासिक जो एज था, जब डायनासोर्स हुआ करते थे उस एज को कहते थे जुरासिक एज। वो जुरासिक एज टोटली खत्म हो गया, जितने भी बड़े जानवर थे डायनासोर्स इंक्लूडिंग, वो सब जमीन के अंदर दफन हो गए, क्योंकि पूरा दुनिया ही खत्म हो गया था लगभग ऑलमोस्ट। जो छोटे मोटे मैमल्स थे वही बचे हुए थे, करेक्ट है। तो अब वो जमीन के अंदर दफन हो गए थे, तो करोड़ों साल बीतने के बाद वो जमीन के अंदर क्या हो गए होंगे, जम गए होंगे, यानी मर गए होंगे, उनके जो कंकाल होंगे वही बचे होंगे, खाली बोन्स बच जाते हैं ना जमीन के अंदर, तो वही हमें मिले। तो इससे हम लोग को पता चला कि ये क्या है, ये एक मटेरियल है। और इसी मटेरियल से हम लोग को पता चला कि उस समय में कार्बन डेटिंग मेथड से पता चला होगा कि यार कितने साल पुराना है, आज से मिलियन साल पुराना है, करोड़ साल पुराना है। तो इसके वजह से पता चला होगा कि हाँ भाई डायनासोर हुआ करते थे। तो ऐसे कई सारे मटेरियल सोर्स होते होंगे, यानी कि जो सबूत हमें मिलते हैं, जैसे कि हमको पता है कि सबसे पहला जो सिविलाइजेशन बोल सकते हो, ठीक है ना, मोहनजोदारो हो गया, ठीक है ना, मोहनजोदारो, हड़प्पा सिविलाइजेशन, ये सब आपको पता ही है, हड़प्पा सिविलाइजेशन। फिर एक और था, मुझे याद नहीं आ रहा है अभी, उसका नाम मुझे याद नहीं आ रहा है, ठीक है ना। ऐसे बहुत सारे सिविलाइजेशन है, ये सब आप टेंथ में पढ़ोगे, ये तो आप बहुत छोटे हो अभी, मैं आपको बहुत ज्यादा एक्स्ट्रा पढ़ा रहा हूँ। तो बहुत सारे ऐसे सिविलाइजेशन थे, हड़प्पा सिविलाइजेशन और मोहनजोदारो के बारे में आपने शायद मूवी में भी देखा होगा, एक मूवी बनी थी उसके ऊपर, मोहनजोदारो के ऊपर, ठीक है ना, ऋतिक रोशन की मूवी थी। तो वो मूवी में दिखाया गया है कि पहले के जमाने में क्या होते थे, घर कैसे हुआ करते थे, ठीक है ना। आज के डेट में बड़ी बड़ी इमारत होती है, बिल्डिंग्स होते हैं, आपने देखा है बड़ी बड़ी क्या होते हैं, बिल्डिंग्स होते हैं, लेकिन उस जमाने में कैसे घर हुआ करते थे, तो वो क्या है, एक मटेरियल है, वो क्या है, एक मटेरियल है। तो मटेरियल के हिसाब से हमें पता चलता है कि हाँ भाई ये उस जमाने में हुआ करते होंगे। समझ में आ रहा है दोस्तों? तो ऐसे कई सारे मटेरियल जो है वो पाए जाते थे, आर्टिफैक्ट्स मिलते हैं। आर्टिफैक्ट्स मतलब बहुत सारे औजार। अब हम लोग बोलते हैं कि पुराने जमाने में राजा महाराजा रहते थे, तो राजा महाराजा के क्या मिले हम लोग को, बहुत सारे अर्दन पॉट्स मिले, मटके मिले, बहुत सारे ऑर्नामेंट्स मिले जमीन के अंदर दफन, बहुत सारे ऐसे ऐसे वस्तु मिले जो आज के जमाने के हो ही नहीं सकते। तो वो हमें पता चल जाता है कि यार ये पहले के जमाने के, यानी कि पहले के जमाने के लोग इस प्रकार रहते होंगे, क्या खाते होंगे, क्या पहनते होंगे, क्या सोना पहनते होंगे, कैसे ऑर्नामेंट्स पहनते होंगे, ज्वेलरी कैसे पहनते होंगे, कपड़े कैसे पहनते होंगे, उनका लाइफस्टाइल कैसा होता होगा। तो ये सभी चीज का क्या मिला उनको, सबूत मिला। अब सबूत कौन सा मिला, मटेरियल मिला। सबूत मतलब बहुत सारे हो सकते हैं, जैसे मैंने बोला यहाँ पे एक सबूत मटेरियल भी हो सकता है, दूसरा रिटर्न हो सकता है। रिटर्न मतलब जैसे कि क्या सबूत है कि ये मेरा घर है, तो मेरे पास डॉक्यूमेंट्स रहेगा कि हाँ this property belongs to Rahul Jaiswal, तो ये लिखा हुआ रहेगा। तो ये क्या हो गया, रिटर्न सोर्स, लिखा हुआ है कहीं पे। एक होता है ओरल सोर्स, कि मैंने बोल दिया कि ये जो ऑफिस है ये मेरा है राहुल जायसवाल का, तो मैंने ओरल किया है, मतलब बोला है, मुंह से बोला है, that is the oral thing. तो ऐसे कई सारे सबूत होते हैं। तो जो चीज मटेरियल के फॉर्म में है, ठीक है ना, कोई वस्तु है, कोई सामान है, तो वो मटेरियल सोर्स को क्या कहेंगे हम लोग, बोल सकते हैं कि उसके आधार पे ये सब चीजें हमें पता चलती है कि उस जमाने में ये सब चीज होते होंगे, ठीक है ना। तो ऐसे बहुत सारी चीजें मिले, इंफॉर्मेशन मिला हम लोग को कि उस जमाने में लोग कैसे होते थे, उनका खाना कैसा होता था, फूड ग्रेन्स कैसे होते थे, सीड्स कैसे होते थे, खेती कैसे की जाती थी, घर कैसे बनाए जाते थे। जैसे कि पुराने जमाने में सीमेंट वगैरह का आविष्कार नहीं हुआ था, सीमेंट तो इंसानों ने बनाया। इंसान मतलब कौन से इंसान ने, आज के डेट में मॉडर्न टेक्नोलॉजी वाले इंसान ने बनाया है, सौ दो सौ साल पहले बना होगा सीमेंट, ठीक है ना। उसके पहले सीमेंट नहीं था, तो घर कैसे होते थे, लकड़ी के घर होते थे, खपड़े के घर होते थे, मिट्टी के घर होते थे, करेक्ट है। आपने देखा है कि नहीं मूवीज वगैरह में।
तो वो जो घर होते थे वो आज भी कहीं ना कहीं उसके टुकड़े, उसके अवशेष वगैरह, रेसिड्यूज वगैरह बचे होंगे कहीं ना कहीं, ठीक है ना। तो वो घर देख के या फिर उसके जो बचे हुए टुकड़े हैं उसको देख के हम लोग ये तो बोल सकते हैं ना कि हाँ ये 200 साल पुराना घर होगा या 400 साल पुराना होगा या फिर हो सकता है ये 500, 1000, 2000 साल पुराना हो। तो हम लोग को पता लग सकता है ना कि यार उस जमाने में लोग कैसे रहते होंगे। समझ में आ रहा है? आ रहा है कि नहीं समझ में? तो ऐसा ही होता था। जैसे कि आपको पता है कि आज से डेढ़ सौ, दो सौ साल पहले जब भी पहली रेलवे ट्रेन चली हमारे इंडिया में, सबसे पहली ट्रेन कब चली थी? मुंबई से थाने, या पता ही है आपको, मुंबई से थाने सबसे इंजन, सबसे पहला ट्रेन चला था। लेकिन उस टाइम पे जो इंजन चला था वो कोयले का इंजन था, कोल ट्रेन, मतलब कोयला जलाओ और इंजन चलाओ, ऐसा था। लेकिन आज के डेट में सब इलेक्ट्रिक है, देखा है आपने? तो आज के डेट में इलेक्ट्रिक है, लेकिन वो इंजन देख के आज भी हम लोग को रियलाइज होता होगा ना कि यार अंग्रेज जब हमारे देश में ट्रेन चलाए तो वो कैसे चलाए होंगे। तो ये सभी चीज क्या है, मटेरियल सोर्स है, जिससे हम लोग को बहुत सारे इंफॉर्मेशन मिलते हैं, ठीक है ना। तो ये जितने भी चीजें होती है, हिस्टोरिकल चीजें हो गई, जो सबूत हमें मिल रहा है मटेरियल के कारण, ठीक है, वो सभी चीज को क्या कहते हैं दोस्तों हम लोग, उसको हम लोग बोलते हैं मटेरियल Sources of history. याद रखना क्या बोलते हैं, मटेरियल Sources of history. ये सभी चीज क्या हो जाएंगे, मटेरियल सोर्स ऑफ history हो जाएंगे। करेक्ट है, समझ में आ गया। तो ये था हमारा सबसे पहला टॉपिक जिसको हम लोग बोलते हैं मटेरियल सोर्स ऑफ history. अब दूसरा आज पढ़ने वाले हैं जो कि है ओरल सोर्स। क्या होता है ओरल सोर्स? मतलब जो, सॉरी ओरल नहीं, ओरल तो हम लोग तीसरा पढ़ेंगे जो कि नेक्स्ट लेक्चर में आएगा, लेक्चर नंबर टू में आएगा, ठीक है ना। हम लोग कंप्लीट करेंगे क्योंकि इसके बाद भी और एक सौ दो टॉपिक है, छोटे मोटे और टॉपिक्स है, उसको हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। लेकिन आज एक और टॉपिक पढ़ना है हमें जो कि है रिटन सोर्स। अब ये रिटन सोर्स क्या होता है इसको पढ़ेंगे हम लोग, that is second one. क्या नाम है? रिटन सोर्स। इसको समझो। अब रिटन सोर्स की अगर मैं बात करूं, सो, सोचो इसको रिटन सोर्स को, तो written source is nothing but कहीं ना कहीं अगर कोई भी चीज राइटिंग में है, राइटिंग में है मतलब क्या हुआ है, लिखा हुआ है। कोई भी चीज अगर राइटिंग में है इसका मतलब क्या है, कोई भी चीज ये लिखा हुआ है। तो आपको ये चीज समझना पड़ेगा, क्या है ये चीज आपको समझना पड़ेगा कि कोई भी चीज अगर लिखित है, कोई भी चीज अगर लिखा हुआ है, कोई भी चीज अगर आपको कहीं पे मिल रहा है पेपर के फॉर्म में, कहीं भी चीज आपको लिखा हुआ है, कहीं पे भी किसी भी लैंग्वेजेस में अगर कोई भी चीज रिटन फॉर्म में है, that is nothing but the written sources of history. क्या है? Written sources of history. तो राइटिंग में ऐसे बहुत सारी चीजें हो सकती है, जैसे कि इंफॉर्मेशन पॉइंट ऑफ व्यू अगर हम बात करें कि उस टाइम पे जो स्टोनेज मैन हुआ करते थे वो कई सारे इवेंट्स को रिकॉर्ड करते थे। आज कहीं पे भी आप कोई भी गुफा में चले जाओ, केव में, कहीं पे भी गुफा वगैरह में चले जाओ, तो गुफा में आप जाओगे तो समझ लो कि समझ ये गुफा था, ठीक है, अजंता एलोरा के केव चले जाओ, एलिफेंटा केव चले जाओ, तो वहां पे आपको ना कुछ ना कुछ ऐसे अलग अलग लैंग्वेजेस में आपको दिखेगा, कुछ कहीं पे आपको ऐसा वर्ली वाला वो मिलेगा, ठीक है ना, ऐसे डिजाइन मिलेंगे आपको, कुछ अलग तरीके से लैंग्वेज में लिखा हुआ रहेगा। वो लैंग्वेज हम हम लोग को समझ में नहीं आएगा because they were use in the ancient times. हाँ, कुछ लैंग्वेज ऐसे होते होंगे, संस्कृत होते होंगे, कुछ उर्दू होते होंगे, या फिर उनके टाइप के लैंग्वेज, कुछ मराठी लैंग्वेज भी हो सकते हैं अगर आप महाराष्ट्र में जो केव्स है उसमें अगर जाओगे तो। ऐसे वो जो लिखे हुए चीज है वो इस बात का सबूत दर्शाते हैं कि जब वो स्टोनेज मैन हुआ करते होंगे, क्योंकि हम देखो लैंग्वेजेस का आविष्कार इंसानों ने किया, कौन से इंसानों ने? मॉडर्न इंसान ने। लेकिन एक जमाना हुआ करता था जब समझ लो पहली बार इंसानियत आई, सो होमोसेपियन जो बंदर थे, बंदर से धीरे धीरे सीधे हो गए, चलना शुरू किया उन्होंने, ठीक है। तो वो लोग बोलना धीरे धीरे सीख रहे थे, वो लोग कुछ भी बोलते होंगे, ठीक है ना। हम जो एक भाषा का इस्तेमाल करें, जैसे मैं हिंदी बोल रहा हूं अभी, I am using little bit English in between, मैं कभी कभी बीच में एक दो वर्ड मराठी भी बोल देता हूं, ठीक है, जैसा मुझे अच्छा लगता है मैं बोलता हूं, क्योंकि मेरे को लैंग्वेजेस आते हैं, लगभग तीन लैंग्वेज मुझे आते हैं, हिंदी, इंग्लिश, मराठी अच्छे से आता है बोलने। वैसे there are so many people which knows many languages, there are so many foreigners which knows very different different types of language. तो this languages are created by the men only, that is the modern men, because they know the technology and they know how to communicate with people. But earlier times में क्या होता होगा, लोगों को कम्युनिकेशन आता नहीं होगा, तो इतने अच्छे से कम्युनिकेट नहीं कर पाते होंगे, लेकिन फिर भी उन्होंने अपना एक लैंग्वेज सीख लिया होगा, कुछ भी तरीके से सिंबल लैंग्वेज, सिंबॉलिक लैंग्वेज, या फिर कुछ तो लिखने वाला लैंग्वेज या फिर बोलने वाला लैंग्वेज सीख लिया होगा। तो वो जो भी लिखावट, अगर आप जाओगे कोई भी गुफा के अंदर, केव्स में अगर आप जाओगे तो आपको मिलेगा कहीं ना कहीं कि कहीं ना कहीं कुछ फॉर्म में कुछ ना कुछ ऐसा आपको लिखावट मिलेगा। और वो जो लिखावट रहती है that is nothing but the सबूत। वो क्या है, एक लिखा हुआ सबूत है कि उस जमाने में वो लोग थे, वो लोग ने उस लैंग्वेज को प्रेफर किया, लेकिन भले ही आज उस लैंग्वेज को हम समझ ना पाए, आज उस लैंग्वेज को हम ना समझ पाए, लेकिन वो जो पुराने जमाने के लोग होते होंगे, एंशिएंट स्टोन एज एज वाले मैन होते होंगे, वो लोग को ये लैंग्वेज समझ में आती होगी और उसी से वो कम्युनिकेशन भी करते होंगे। तो वो क्या करते थे, different different arts of writing, that is there are different different arts of writing, क्योंकि जब लिखना शुरू करते हैं वो लोग, ठीक है, तो वो लोग का जो तरीका है लिखने का वो भी अलग अलग होता होगा, क्योंकि यार वो भी एक कला है ना। जैसे आज के डेट में if the people are knowing more than two language, more than three language, तो वो भी एक स्किल है, ठीक है ना। मल्टीपल लैंग्वेजेस बोलने का एक, एक कला है, एक स्किल है। तो वैसे उस जमाने में भी लोग के पास क्या होता होगा, आर्ट्स ऑफ राइटिंग होता होगा। और शुरुआती दिनों में ह्यूमंस जो होते थे ना, ह्यूमंस जब खासकर ज्यादा लैंग्वेज यूज नहीं कर पाते तो वो सिंबल्स यूज करते थे, बहुत सारे सिंबल्स। जैसे मैं एग्जांपल के तौर पे बता दूं, समझ लो आ, ये एक सिंबल हो गया, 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 ये एक सिंबल हो गया। मतलब ये तो हमारा मॉडर्न डे वाला सिंबल है। ये क्या है आपका रेक्टेंगल है, सर्कल है, ये ट्रायंगल है, ये उल्टा ट्रायंगल है, ये पैरेललोग्राम है, ऐसे कई सारी चीजें हैं, ठीक है। हम लोग बता सकते हैं सिंबल के हिसाब से, क्योंकि हमने ये सबसे सीखा है। लेकिन उस टाइम पे भी जो पीपल होते होंगे, जो लोग होते होंगे स्टोन एज एज वाले, वो अलग अलग सिंबल्स को यूज करते होंगे और वही सिंबल्स के माध्यम से वो लोग एक दूसरे से कम्युनिकेट भी करते होंगे और वो कहीं ना कहीं लिखित होता होगा, ठीक है। शुरुआती दिनों में क्या होता था, बहुत सारे जो है ना जो पेड़ होते थे, ट्री, गुफे वगैरह में तो लिखते थे वो लोग, लेकिन पेड़ का जो छाल होता है, जिसको पेड़ का बार्क बोलते हैं, छाल आपको पता है ना, कोई भी अगर पेड़ है दोस्तों, ये पेड़ है आपका, तो ये पेड़ का जो ये स्टेम होता है, स्टेम के ऊपर मोटे मोटे छाल होते हैं। वो छाल के ऊपर भी देखो, आज के डेट में भी आप देखोगे तो कुछ लैला मजनू टाइप के लोग होते हैं ना, वो अपना नाम लिख देते हैं, ठीक है ना, डैश लव्स डैश, मतलब जो भी नाम आपको फिलअप करना है कर लो, तो ऐसा लिखते हैं निशानी के तौर पे, ऐसा आ, कुछ धार धारी वाली चीज ऐसे लिख दो तो ऐसा निशान पड़ जाता है। तो वो पेड़ के ऊपर कुछ निशान वगैरह लोग छोड़ते थे।
उस जमाने में बार्क के ऊपर, ठीक है ना। और बहुत सारे ऐसे देखोगे तो वो लोग क्या करते थे, बहुत सारे जो चीजें होते थे उसको रिकॉर्ड करते थे। समझ लो जैसे कि आपको पता है कि, अ, Mahabharata, Ramayana, these are the mythological things which we had learned in ancient time also, और आज भी हम लोग पढ़ते हैं उसको। आज भी आप देखोगे तो हिंदू माइथोलॉजी के हिसाब से जो महाभारत हुए हैं, महा जो रामायण हुए हैं, इसको कहीं ना कहीं किसी ने लिखा हुआ है, तो आप जानते हो कि किसने लिखा हुआ है, ठीक है ना। वाल्मीकि एंड व्यास ने लिखा हुआ है रामायण को और महाभारत को, ठीक है ना। अब ये जो गुरु थे, या फिर आप बोलो कि ये जो साधु महाराज थे, या फिर जो आप बोलते हैं ना ऋषि मुनि, हम लोग बोलते हैं इन शॉर्ट हिंदी में अगर बोले तो ऋषि मुनि जो थे, वो लोग कहीं ना कहीं कुछ लैंग्वेज तो उन्होंने सीखा होगा लिखने के लिए। तो ये जो चीज है रामायण, तो आज से मतलब जो युग है ना, जैसे कि आप, अ, जानते हो कि बहुत सारे युग है, ठीक है ना। एक जमाना था सतयुग हुआ करता था जिसमें, अ, भगवान हुआ करते थे, उसके बाद आया द्वापर युग, उसके बाद आया, अ, त्रेता युग, त्रेता के बाद ये कलयुग चल रहा है अभी, कलयुग के बाद बोल रहे हैं वापस से त्रेता आएगा, द्वापर आएगा, ऐसे कई सारे युग है, करेक्ट है, ये आप जानते हो। युग बहुत सारे हमारे हिंदू माइथोलॉजी के हिसाब से, ठीक है ना, हिंदू में माना जाता है, बाकी में इतना नहीं मानते, लेकिन ऐसा बोला जाता है, करेक्ट है, ये हमने अब तक पढ़ा हुआ है। लेकिन इतने युग बीत गए, इतने करोड़ों करोड़ों साल बीत गए, तो रामायण जो इतने करोड़ों साल पहले हुआ था, महाभारत जो इतने करोड़ों साल हुआ था कि भगवान खुद जमीन पे आए थे, ऐसा माना जाता है, तो उस बात का क्या सबूत है, क्या सबूत है? तो कहीं ना कहीं वो वेद, वो, वो पुराण, वो जो, जो चीजें हैं वो लिखी गई है ऋषि मुनि द्वारा, एंड वो जनरेशन बाय जनरेशन ऋषि मुनि के बच्चे हुए होंगे, उनके जनरेशन, उनके जनरेशन, किसी और के जनरेशन, राजा महाराजा के हाथ में, एंड धीरे धीरे generation by generation, language by language change होते होते आज हम तक पहुंचे ही है, मॉडर्न लोगों के पास पहुंची है, और उसको हम लोग ने फिर धीरे धीरे कन्वर्ट किया पिक्चर के फॉर्म में, मूवीज के फॉर्म में, और आज हम सभी बच्चे लोग, छोटे बच्चे हो बड़े बच्चे हो, सबको पता है कि रामायण क्या है, महाभारत क्या है, उनके अंदर कैरेक्टर्स कौन कौन से। तो ये जो सबूत है वो कहां से आया, ये कहीं ना कहीं किधर पे लिखा होगा, that is the written source. तो वो चीज क्या करते थे, कोई भी चीज का जो रिकॉर्डिंग होता था, मतलब कोई भी इंपॉर्टेंट इवेंट है हो रहा है, ठीक है, तो वो रिकॉर्डिंग लिखते थे। जैसे कि वाल्मीकि जो थे रामायण में जो भी घटना हो रही है वो लिख रहे थे, व्यास जो थे महाभारत में जो भी घटनाएं हो रही है वो अपने हाथों से लिख रहे थे। तो इस प्रकार जो चीजें हैं ना वो यहाँ पे रिकॉर्ड की जाती थी और बहुत सारे चीज के ऊपर लिखी जाती थी, ना सिर्फ पेड़ के ऊपर, बल्कि कहीं पे भी पत्थर मिल गया, कहीं पे कुछ लीव्स मिल गए, पता ना, पत्ती के ऊपर लिखा जाता था। और लिखने के लिए वो लोग क्या करते थे, उस जमाने में इंक तो हुआ नहीं होता था। आज के डेट में मेरे पास इंक है, आज के डेट में मेरे पास स्मार्ट बोर्ड है, स्मार्ट बोर्ड में ना तो मुझे इंक चाहिए ना तो मुझे पेन चाहिए। देखो ये क्या है, ये एक प्लास्टिक का टुकड़ा है, इसको मैं हाथ से भी लिख सकता हूं। देखो ये हाथ मैंने उंगली लिया, इसको भी लिख पा रहा हूं। क्यों? क्योंकि ये डिजिटल बोर्ड है। डिजिटल मतलब टेक्नोलॉजी, इलेक्ट्रॉनिक से चल रहा है, बिजली से चल रहा है। तो कितना आगे बढ़ गए हम लोग। लेकिन उस जमाने में ना तो इंक हुआ करता था ना तो पेन हुआ करता था, लेकिन फिर भी रिकॉर्डिंग्स होती थी, मतलब राइटिंग की जाती थी। कैसे? पत्ते के ऊपर लिखा जाता था। कोई भी समझ लो एक पत्ता है, ये आपका क्या है, एक पत्ता है, केले का पत्ता है, इसके ऊपर एक लकड़ी ले लो और जो फल होते थे, फ्रूट्स होते थे, उसमें नेचुरल कलर होते हैं, वो कलर से कुछ ना कुछ इसमें लिखा जाता था, ठीक है। और वो इतने जो बुक्स होते हैं ना, आज हमारे पास सौ पेजेस की बुक होती है, वैसे पत्तियों का बुक बनाया जाता था उस जमाने में। तो लोग इतने ज्यादा क्रिटिकल थिंकर हुआ करते थे उस टाइम पे। सोचो, तो ये सभी चीज क्या है, रिटर्न सोर्स में माना जाता है, क्योंकि वो लिखित चीज है। वो क्या है दोस्तों, वो लिखित चीज है। तो ये सब चीज आज के डेट में साइंटिस्ट लोग समझ पाते हैं, उसको एनालाइज करते हैं और उसको कहीं ना कहीं हम ह्यूमन बींग समझ के और उसको अपने लाइफ में इंप्लीमेंट करते हैं। तो कहीं ना कहीं अगर ये सोर्सेस नहीं होते, जो हमने इसके पहले पढ़ा मटेरियल सोर्स नहीं होते, तो हमें पता ही नहीं चलता कि पुराने जमाने में लोग कैसे थे, हम हिस्ट्री पढ़ ही नहीं पाते, क्योंकि अगर हिस्ट्री पढ़ना है तो मटेरियल सोर्स का होना बहुत जरूरी था। और दूसरा ये रिटर्न सोर्स की अर्लियर टाइम्स में क्या होता है, माइथोलॉजिकल थिंग क्या हुई थी, अर्लियर स्टोनेज मैन कैसे कम्युनिकेट करते होंगे, स्टोनेज मैन का क्या लाइफ हुआ करता था, ये सब चीज कैसे पता चल रहा है, कहीं ना कहीं कुछ चीज लिखा होगा जो हमें हाथ में मिला, सबूत मिला, और वो सबूत के हिसाब से हमने क्या किया, प्रिडिक्शन किया, कुछ एजम्पशन किया एंड एक थियरी खुद का क्रिएट किया, और वही थियरी आज हम लोग सब पढ़ते आ रहे हैं और हमारी आने वाली जनरेशन को भी हम पास करने वाले हैं। तो इसीलिए ये जो सोर्सेस होते हैं, चाहे वो मटेरियल हो चाहे वो रिटर्न हो, और जो तीसरा हमें पढ़ना है ओरल, चाहे वो हो, हर चीज के लिए हमें पढ़ना जरूरी है। ठीक है, क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको समझ में आ गया होगा। तो बस दोस्तों आज का लेक्चर फिर यहीं पे मैं स्टॉप करता हूं। दो सोर्सेस हमने पढ़ लिया, मटेरियल सोर्स और रिटर्न सोर्स। अब तीसरा है ओरल सोर्स। अब ये ओरल सोर्स क्या होता है और उसके आगे के और भी एक दो टॉपिक्स है, वो सभी चीज डिस्कस करेंगे हम हमारे अगले लेक्चर में। लेक्चर नंबर टू जो होगा वो इस चैप्टर का आखिरी लेक्चर होगा, ये चैप्टर भी कंप्लीट हो जाएगा, फिर हम लोग सीधा ज्योग्राफी के ऊपर जाएंगे। ठीक है, तो बस बने रहना हमारे साथ, प्यार दिखाते रहना, हर चीज आपके लिए हमने डाल के रखा है। और बाकी स्टैंडर्ड को भी अपने जितने भी दोस्त लोगों होंगे आपको इन्फॉर्म कर देना यार, क्योंकि देखो हमारे चैनल पे six, seventh, eighth, nine, tenth, eleven, twelve हर एक के वीडियोस रोज आ रहे हैं, कंटिन्यूस आ रहे हैं। तो बस आप लोग का प्यार, सपोर्ट और आशीर्वाद चाहिए, तो बस बनाए रखना और हर चीज आपके लिए हम मेहनत करके डालते रहेंगे। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। ये वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज कमेंट करना, वीडियो पसंद आया है, अच्छा लगा है दोस्तों तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ जितना हो सके शेयर कर देना। और अगर फर्स्ट टाइम आए हो चैनल पे, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया यार, तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना, बाजू में बेल आइकन को भी प्रेस कर देना। ठीक है दोस्तों, तो जल्दी मिलेंगे हमारे न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.